Hello बच्चों, आज की इस छोटी सी वीडियो में हम करने वाले एनडीए के मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन को, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन है the fifth term from the end in the expansion of this. हमें इस एक्सपेंशन में पांचवा टर्म निकालना है एंड से। तो जब भी आपको एंड से कोई टर्म निकालना हो, अगर आपको पांचवा टर्म एंड से निकालना तो आप कुछ मत कीजिए, इसको इंटरचेंज कर दीजिए, इसको ऐसे लिख दीजिए one upon x square minus three x raise to the power ten. अब इसका पांचवा टर्म निकाल लीजिए स्टार्टिंग से, वही होगा फिफ्थ टर्म फ्रॉम एंड। तो आप इसका आप पांचवा टर्म निकाल लीजिए। तो पांचवा टर्म के लिए हम क्या लिखेंगे, T four plus one N C R, यानी टेन सी आर, आर की जगह फोर है, फर्स्ट की पावर, फर्स्ट टर्म की पावर एन माइनस are यानी कि सिक्स, और सेकेंड टर्म की पावर are यानी कि फोर। ये हो जाएगा टेन सी फोर, ये हो जाएगा वन अपॉन एक्स की पावर ट्वेल्व, और ये हो जाएगा माइनस थ्री, ये तो प्लस ही हो जाएगा, थ्री की पावर फोर, और ये हो जाएगा एक्स की पावर फोर। तो ये कट के क्या हो जाएगा एक्स की पावर एट, यानी कि अपॉन में तो एक्स की पावर एट आएगा, यानी कि ये ऑप्शन चार है पावर में कट गया, ये भी ऑप्शन गया पावर में बारह है, ये तो ये दोनों ऑप्शन बचा। अब जब आप सॉल्व करेंगे टेन सी फोर को तो लास्ट में तो जीरो आएगा ही आएगा, क्योंकि आप क्या लिखेंगे इसे टेन इंटू में नाइन इंटू में एट इंटू में सेवन अपॉन में फोर इंटू में थ्री इंटू में टू इंटू में वन इंटू में थ्री की पावर फोर। सॉल्व करेंगे तो जितना भी सॉल्व करेंगे दस का मल्टीप्लाई है तो ऊपर एक जीरो तो लास्ट में आएगा ही आएगा। इसका मतलब ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, बोला if z square plus z plus one अगर जीरो के इक्वल है और z जहाँ पे कॉम्प्लेक्स नंबर है तो हमें इसकी वैल्यू बतानी है। तो आप गौर से देखिए, अगर z complex number है तो ये एक स्टैंडर्ड रिजल्ट होता था one plus omega plus omega square is equal to zero का, और इसमें हम सब जानते हैं ओमेगा क्यूब किसके इक्वल होता है, वन के। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, z हो गया हमारा ओमेगा, तो इसे हम लिख सकते हैं ओमेगा प्लस में वन बाई ओमेगा का स्क्वायर। तो फिर ओमेगा प्लस वन को क्या लिख देंगे, ओमेगा क्यूब, तो ये हो जाएगा ओमेगा क्यूब अपॉन में ओमेगा का स्क्वायर। ये कट के क्या हो जाएगा ओमेगा स्क्वायर, यानी हो जाएगा ओमेगा प्लस में ओमेगा स्क्वायर का square. Omega plus omega square क्या हो जाएगा हमारे पास माइनस वन, तो माइनस वन का स्क्वायर यानी कि वन, यानी इस पार्ट का आंसर कितना हो जाएगा वन, इसका आंसर हो जाएगा वन। उसी तरह से यहाँ ये हो गया ओमेगा स्क्वायर, आप प्लस में वन को लिख देंगे omega cube upon omega square, क्या बचेगा ओमेगा, अगेन इसका आंसर क्या आएगा माइनस वन, माइनस वन का स्क्वायर अगेन क्या आ जाएगा, इसका भी आंसर वन आ जाएगा। ये हो गया ओमेगा क्यूब, ओमेगा क्यूब क्या होता है वन, अब वन अपॉन में ओमेगा क्यूब ये भी वन, तो वन प्लस वन क्या हो गया टू, टू का स्क्वायर क्या हो गया फोर, यहाँ से आ जाएगा फोर। अब इसकी बात कर ले तो ये लिखा हुआ ओमेगा की पावर फोर प्लस में वन अपॉन ओमेगा की पावर फोर। ओमेगा की पावर फोर को हम लिख सकते हैं ओमेगा क्यूब इंटू में ओमेगा अब प्लस में इसे वन को लिख सकते हैं ओमेगा क्यूब, इंटू में ओमेगा क्यूब लिख सकते हैं, वन इंटू वन वन ही होता है, अपॉन में ओमेगा की पावर फोर। ये तो हो गया ओमेगा, और ये कट पिट कर कितना हो जाएगा, ये है छः, तो ये ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा जो कि माइनस वन होता है, माइनस वन का स्क्वायर वन, तो आंसर क्या आ जाएगा one five six seven, seven is the right answer. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में बार बार रिपीट होता है, ये सब एग्जामिनर का फेवरेट क्वेश्चन है। जितने अभी क्वेश्चन करा रहा हूँ इस वीडियो में, ये एग्जामिनर का फेवरेट क्वेश्चन है, बार बार एनडीए में डालते हैं। बोला क्या, टू इंडिपेंडेंट इवेंट है ए और बी, जिसमें ए और बी की प्रोबेबिलिटी दे रखी है। What is the probability that exactly one of the two event occurs? Exactly one, यानी कि हमें निकालना प्रोबेबिलिटी ऑफ ए हो एंड बी नहीं हो, या या मतलब प्लस प्रोबेबिलिटी ऑफ बी हो एंड क्या नहीं हो, ए नहीं हो, एग्जैक्टली एक ही होना चाहिए। क्योंकि ये इंडिपेंडेंट इवेंट है तो इसको हम डायरेक्ट क्या लिख सकते हैं, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटू में probability of B complement plus probability of B. Independent event में डायरेक्टली अलग अलग लिखा जाता है इंटू करके, और ये हो जाएगा probability of A complement. Probability of A दे रखा one by three, probability of B complement one में से माइनस कर देंगे तो वन बाई फोर, और प्लस में बी की probability three by four, A के नहीं होने की प्रोबेबिलिटी वन में से माइनस कर देंगे तो टू बाई थ्री, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा वन बाई ट्वेल्व प्लस में सिक्स बाई ट्वेल्व, आंसर आ जाएगा सेवन बाई ट्वेल्व, जो कि कौन सा ऑप्शन है, फोर्थ ऑप्शन। देखिए अब नेक्स्ट रिपीटेड क्वेश्चन हमारे पास है, हमें निकालना है value cot A by two minus tan A by two की वैल्यू क्या हो। इसको मैं दो तरीके से बता दूं, एक कॉन्सेप्ट से और एक ट्रिक से। तो एक ट्रिक से ये कर लो कि आप ए को कुछ एंगल मान लो, चलो सिक्सटी डिग्री मान लेते हैं, तो कॉट सिक्सटी बाई थर्टी कितना हो जाएगा, तो cot sixty by two thirty, cot thirty की वैल्यू होती है रूट थ्री माइनस यहाँ पे हो जाएगा tan thirty, tan tan thirty की वैल्यू होती है one by root three, simplify करेंगे तो आ जाएगा टू बाई रूट थ्री। अब ऑप्शन में चेक करके देख लें, tan sixty root three, cot sixty one by root three, two tan sixty यानी कि टू रूट थ्री, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा फोर्थ। अब इसे कॉन्सेप्ट से कैसे कर लेंगे, कॉट को लिख देंगे cos A by two upon में sine A by two minus यहाँ हो जाएगा sine A by two upon में कॉस, क्योंकि हमें कॉन्सेप्ट को फर्स्ट प्रायोरिटी देना है, इसे क्रॉस मल्टीपल कर दें, ये हो जाएगा cos square A by two minus का sine square A by two upon में हो जाएगा sine A by two into में cos A by two, two का मल्टीप्लाई और टू का क्या कर देंगे डिवाइड, ये टू और ये फॉर्मूला होता है कॉस ए का, तो ये हो जाएगा कॉस ए, और ये फॉर्मूला होता है साइन ए का, तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा cos upon sine cot, two cot A is the right answer, जो कि फोर्थ ऑप्शन था।
देखिए नेक्स्ट रिपीटेड क्वेश्चन है जिसमें हमें इसका इंटीग्रेशन निकालने को बार बार पूछा गया है। तो एक प्रॉपर्टी होती है ए से बी एफ ऑफ एक्स की, तो जहाँ जहाँ पे एक्स है वहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, a plus b minus x, lower limit plus upper limit minus का एक्स। तो हम वही काम करेंगे इसमें, इसे ले लेते हैं आई और इसे लिख देते हैं इक्वेशन नंबर वन। और अब हमारा आई क्या हो जाएगा, माइनस पाई बाई टू से लेकर पाई बाई टू, और ये हो जाएगा कॉस, इस दोनों को ऐड करके माइनस एक्स लिखना था, इस दोनों को ऐड करेंगे तो जीरो हो जाएगा, ये हो जाएगा जीरो माइनस एक्स, यहाँ भी हो जाएगा one plus e raise to the power zero minus x d x, ये हो जाएगा i minus pi by two से लेकर pi by two, cos minus x तो कॉस एक्स ही होता है, और ये हो जाएगा one plus e raise to the power minus x d x. जरा इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, और ये हो जाएगा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, ये हो जाएगा कॉस एक्स अपॉन में वन प्लस में one upon e raise to the power x d x. इसको जब और सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास, I is equal to minus pi by two से लेकर पाई बाई टू, सिंप्लीफाई करेंगे तो e raise to the power x ऊपर चला जाएगा, कॉस एक्स अपॉन में one plus e raise to the power x d x. इसे इक्वेशन टू लिखकर दोनों को सिंपली क्या कर देना है, ऐड कर देना है। इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को जैसे ही ऐड करेंगे, i plus आई कितना हो जाएगा टू आई, और ये हो जाएगा माइनस पाई बाई टू से लेकर पाई बाई टू। ऐड जब करेंगे तो एल सी एम क्या है same, one plus e raise to the power x, ऊपर ऐड करेंगे तो कॉस एक्स क्या हो जाएगा कॉमन, अंदर क्या बचेगा one plus e raise to the power x d x, ये कट जाएगा। कॉस एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है sine x from minus pi by two से लेकर पाई बाई टू, ये टू आई की वैल्यू हो गई, तो two i is equal to, एक बार अपर लिमिट डालेंगे तो वन, माइनस करके लोअर लिमिट डालेंगे तो माइनस वन, तो ये हो जाएगा प्लस का वन, तो आई की वैल्यू हो जाएगी वन, जो कि कौन सा ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन। देखिए नेक्स्ट रिपीटेड क्वेश्चन वेक्टर्स है जो बार बार रिपीट होता है। हमें तीनों वेक्टर का सम जीरो दे रखा है और हमें ये म्यू की वैल्यू निकालने को बोला और ए बी सी का मैग्नीट्यूड देगा। बहुत ही आसान हलवा क्वेश्चन, स्क्वायरिंग कर देंगे, A vector plus B vector plus C vector का square is equal to zero का स्क्वायर जीरो। इसमें क्या लगा देंगे, A A plus B plus C का होल स्क्वायर, ए के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर प्लस बी के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर प्लस सी के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर प्लस में two A dot B plus B dot C plus C dot A, जिसको इन्होंने क्या दे रखा, म्यू दे रखा था, हम सिर्फ क्यों ना डायरेक्ट म्यू लिख दें, is equal to क्या हो जाएगा जीरो। इसका मैग्नीट्यूड टू है, टू का स्क्वायर फोर, ये नाइन और ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव प्लस में टू इंटू में mu is equal to zero. तो two mu is equal to क्या हो जाएगा, ये हमारे पास आ जाएगा कितना, तो ये कितना हो जाएगा थर्टी फोर प्लस में फोर थर्टी एट, इधर जाएगा तो माइनस का थर्टी एट, तो म्यू की वैल्यू हो जाएगी माइनस का नाइनटीन, जो कि सेकेंड ऑप्शन है।
Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जिसमें हमने बोला है what is maximum value of this function. तो देखो इसको करने का आसान सा तरीका बताता हूँ। आप यहाँ पे मैंने तीन नंबर लिखे, गौर से देखो, two plus one by two कितना होगा, ये कोई नंबर और प्लस में उसका रेसिप्रोकल कितना हो जाए चार पाँच बाई दो। गौर से देखो ये दो से क्या होगा ज़्यादा, इसको करो दस और उसका रेसिप्रोकल ऐड करो ये हो जाए बीस और एक twenty one by twenty one by ten, ये भी क्या होगा टू से ज़्यादा। इसको करो ये क्या हो जाएगा इक्वल टू टू आ जाएगा। यानी कि अगर कोई नंबर पॉजिटिव हो तो उस नंबर और प्लस में उसका रेसिप्रोकल का जो सम होगा या तो दो होगा या तो दो से क्या होगा ज़्यादा, ग्रेटर इक्वल टू क्या होगा टू होगा। तो इस फंक्शन की अगर हम बात कर लें एफ ऑफ एक्स, तो ये वन अपॉन में टेन एक्स और कॉट एक्स को हम क्या लिख सकते हैं वन अपॉन में टेन एक्स, कॉट एक्स को हम क्या लिख सकते हैं वन अपॉन में टेन एक्स। तो ये क्या होगा ये नंबर और ये उसका रेसिप्रोकल हो गया। तो इसका जो मिनिमम वैल्यू होगा वो क्या होगा टू, मैक्सिमम कुछ भी हो सकता है क्योंकि ये ग्रेटर इक्वल टू क्या है टू है। तो इसका जो मिनिमम वैल्यू होगा वो क्या होगा टू, और इसकी जो मिनिमम वैल्यू होगी इस पूरे का क्या होगा मैक्सिमम वैल्यू। तो इसका मिनिमम वैल्यू है टू, तो ओवरऑल जो होगा ये मैक्सिमम वैल्यू होगा। तो इस फंक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगी वो वन बाई टू हो जाएगी। देखिए नेक्स्ट रिपीटेड क्वेश्चन हमारे पास है, एफ ऑफ एक्स दे रखा है x square plus one in open interval one से टू, यानी वन और टू इंक्लूडेड नहीं है। और दो स्टेटमेंट दे रखा कि मैक्सिमम वैल्यू एफ की पाँच है, मिनिमम वैल्यू टू है, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा, पहला होगा, दूसरा होगा, दोनों करेक्ट होगा या एक भी करेक्ट नहीं होगा। अब गौर से देखिए ये ओपन इंटरवल है, अगर ये क्लोज इंटरवल होता यानी वन और टू दोनों इंक्लूडेड होता तो इसकी मिनिमम वैल्यू कब होती, जब हम x की जगह मिनिमम वैल्यू डालते थे। x की मिनिमम वैल्यू कितनी थी वन, तो इसका हमें मिनिमम वैल्यू मिल जाता फंक्शन का जब हम x की मिनिमम वैल्यू डालते हैं, यानी वन प्लस वन क्या आ जाता टू। और जब हमें इसकी मैक्सिमम वैल्यू पता करना होता तो x का मैक्सिमम वैल्यू डाल देते, इसका मैक्सिमम वैल्यू कितना होगा दो, दो का स्क्वायर चार प्लस एक पाँच आ जाता। लेकिन यहाँ पे ना तो वन इंक्लूडेड है ना तो टू इंक्लूडेड है, तो हम मैक्सिमम और मिनिमम तो बता ही नहीं सकते। अगर कोई बोलेगा मैक्सिमम मैं निकाल लूंगा वन पॉइंट नाइन नाइन पे, तो कोई दूसरा बोलेगा मैं मैक्सिमम निकाल लूंगा one point nine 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 पे। तो इस तरह से टू से टू तो इंक्लूड है नहीं, तो टू से कम कितना कम लेंगे, तो ये तो हम ले ही नहीं सकते। तो इंक्लूड है ही नहीं, ना वन इंक्लूड है ना टू इंक्लूड है, ना तो उसका मिनिमम वैल्यू बता सकते हैं ना ही इसका मैक्सिमम वैल्यू बना सकते हैं। कब बता सकते थे, जब इसका इंटरवल क्या होता क्लोज होता, तो मिनिमम वैल्यू टू होता और मैक्सिमम वैल्यू पाँच होता। लेकिन इंटरवल ओपन है तो इसका ये कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है, ना हम मैक्सिमम वैल्यू बता सकते हैं ना ही मिनिमम वैल्यू, तो ये कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है, नन।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास एक फंक्शन दे रखा है और बताना है इसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू कहाँ पर होगा। ये चार ऑप्शन दे रखा है। तो बेसिकली हमें पॉइंट ऑफ मैक्सिमम और पॉइंट ऑफ मिनिमा निकालना था। उसके लिए हम सबसे पहला स्टेप लेते हैं, डेरिवेटिव करते हैं। एफ डैश एक्स निकालेंगे, ये हो जाएगा फाइव एक्स की power four minus twenty x cube plus में पंद्रह एक्स स्क्वायर, फिर उसको जीरो के इक्वल कर देते हैं। उसके बाद में क्या कॉमन हो जाएगा, फाइव एक्स स्क्वायर कॉमन हो जाएगा, तो x square minus four x और ये हो जाएगा प्लस का three is equal to zero. इसे स्प्लिट कर देंगे, फाइव एक्स स्क्वायर स्प्लिट कर देंगे तो ये क्या आ जाएगा, एक्स एक्स माइनस का थ्री और एक्स माइनस का वन आ जाएगा इक्वल टू जीरो। तो एक्स की तीन वैल्यू आ जाएगी जीरो, वन और थ्री। चेक करना इसमें कौन पे मैक्सिमा होगा कौन पे मिनिमा होगा। तो उसके लिए हमें क्या निकालना होता है, f double dash x. F double dash x निकाले, इसका डबल डेरिवेटिव करें, ये हो जाएगा twenty x cube minus sixty x square plus में पंद्रह। अब जब हम एफ डबल डैश जीरो निकालेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, पंद्रह आएगा, ये आ गया positive. F double dash one निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, ट्वेंटी अब प्लस में फिफ्टी यानी थर्टी फाइव और माइनस का सिक्सटी यानी कि नेगेटिव आएगा, ये नेगेटिव आएगा। और एफ डबल डैश अगर थ्री निकालेंगे तो क्या आ जाएगा ये, तो थ्री का क्यूब करेंगे तो कितना आ जाएगा, twenty seven, twenty seven to जा फिफ्टी फोर यानी पाँच सौ चालीस माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, ये आ जाएगा प्लस में पंद्रह, फिर से पॉजिटिव आ गया। तो ध्यान दीजिए, जिस पर डबल डेरिवेटिव नेगेटिव होगा उस पर मिलेगा मैक्सिमम वैल्यू और जिस पर डबल डेरिवेटिव पॉजिटिव में आएगा उस पर मिलेगा मिनिमम वैल्यू। तो वन पे मिलेगा मैक्सिमम वैल्यू और तीन पे मिलेगा मिनिमम वैल्यू। तो maximum at x is equal to one and minimum at x is equal to three. C option बिल्कुल करेक्ट है।